Aj ki video में हम देखने वाले कि रिसेंटली थर्सडे को ED की तरफ से यानी कि इन्फोर्समेंट डायरेक्टर यानी कि ED की तरफ से Coinswitch को लेके यहाँ पे एक न्यूज़ आई है, उसके बारे में यहाँ पे जानने वाले हैं। साथ साथ में यहाँ पे Bitcoin के ग्राफ को लेके हम यहाँ पे स्टडी करने वाले। तो सबसे पहले यहाँ पे Bitcoin का ग्राफ यहाँ पे हम देखने वाले कि चार्ट आपको यहाँ पे दिख रहा है। या आज के डेट में बात करूँ तो Bitcoin यहाँ पे अराउंड उन्नीस हज़ार डॉलर के लगभग यहाँ पे Bitcoin आज चल रहा है और यहाँ पे आज यहाँ पे इसने रेड कैंडल बने, यानी कि पूरा का पूरा मार्केट आज के डेट में डाउन में था। अगर बात करूँ Bitcoin की तो Bitcoin के चांसेस है लगभग यहाँ तक आने के, ये जो यहाँ पे एक सपोर्ट है जो अठारह हज़ार डॉलर, अठारह हज़ार छः सौ इक्यासी यानी कि eighteen thousand six hundred and eighty one dollar का यहाँ पे एक सपोर्ट है। साथ में एक दूसरा सपोर्ट यहाँ पे ये है कि seventy thousand and six hundred and one. ये दो सपोर्ट अगर Bitcoin यहाँ पे ब्रेक करता है तो Bitcoin के और भी थोड़े नीचे आने के चांसेस, यानी कि मार्केट फिर से बेरिश में जाने के चांसेस है। ओवरऑल अगर गाइस Bitcoin की बात करें तो यहाँ पे ये जो मैंने अभी सपोर्ट आपको बताया, ये सपोर्ट यहाँ पे ये एक और ये दो, दो यहाँ पे सपोर्ट, ये अगर सपोर्ट तोड़ देता है Bitcoin तो गाइस यहाँ से Bitcoin और भी नीचे आने के यहाँ पे चांसेस है। सो यहाँ पे जो मूवमेंट आज की जो मोस्टली बेरिश मार्केट में यहाँ पे जो Bitcoin चल रहा है तो मोस्टली यहाँ पे जो ब्रेकआउट होने के चांसेस अराउंड 99% तो कम है, बट यहाँ से अगर ब्रेकआउट होता है तो यहाँ से मार्केट यहाँ पे नीचे आने के चांसेस है। सो ये थी Bitcoin के आज के डेट में यहाँ पे मार्केट एनालिसिस। ये था आज का ग्राफ Bitcoin का। सीधा चलते हैं न्यूज़ के ऊपर कि ED की तरफ से आज क्या न्यूज़ आई है Coinswitch Kuber को लेके। टाइम्स ऑफ इंडिया की तरफ से यहाँ पे ये जो न्यूज़ है आपके सामने थर्सडे को यहाँ पे न्यूज़ आई थी, ED now raids Coinswitch Kuber firm say engaging with all stakeholders. यहाँ पे ED ने Coinswitch Kuber है जो है इनको एक नोटिस भेजी और यहाँ पे रेड डालिए। रेड करिए, क्यों हुआ है ये, क्या हुआ है, हम यहाँ पे इसके ऊपर बात करते हैं। ED की तरफ से Coinswitch को फिर से यहाँ पे नोटिस गए। सबसे पहले बात करूँ तो इससे पहले Wazirx को नोटिस गई थी, बट अभी Coinswitch के साथ में ED ने यहाँ पे नोटिस भेजी। तो ऐसा क्या हुआ यहाँ पे हम नीचे देखते हैं। The enforcement director ED on Thursday searched the premises of leading crypto exchange Coinswitch Kuber of illegal foreign exchange management act FEMA violations, यानी कि इलीगल जो फॉरेन एक्सचेंज का जो एक्ट है उसके अगेंस्ट Coinswitch को यहाँ पे नोटिस गई है। इनका मानना है कि Coinswitch की तरफ से इलीगल एक्शन की गई, इसकी वजह से इनको एक नोटिस भेजी है। यहाँ पे ED की तरफ से इन्होंने बताया कि Coinswitch के साथ साथ में जो 10 क्रिप्टो करेंसी एक्सचेंज है उनके थ्रू जो 10 बिलियन रुपीस का मनी लॉन्ड्रिंग का यहाँ पे स्कैम हो चुका है, ऐसा इनका मानना है। आ, मेरे हिसाब से मेरी आपको एक सजेशन रहेगा कि यहाँ पे पहले भी Wazirx के साथ में ED की नोटिस गई, जो मनी लॉन्ड्रिंग Wazirx के साथ में यहाँ पे Wazirx ने के थ्रू की गई, ऐसा इनका मानना था। और कॉइन्स की Coinswitch के साथ में भी आज इन्होंने जो नोटिस भेजी है तो वो फिर से वही हुआ है कि यहाँ पे ईडी का मानना ये है कि आई थिंक यहाँ पे जो रेड गई है वो क्यों गई, क्योंकि ईडी ने फिर से Coinswitch की तरफ से कुछ एक्सपेक्टेशंस किया था, यहाँ पे कुछ इन्फॉर्मेशन मांगी थी, बट Coinswitch के थ्रू जो इन्फॉर्मेशन को ना भेजी गई, इसकी वजह से इनकी तरफ से फिर से एक नोटिस भेजी गई है। सो, हर बार यहाँ पे मनी लॉन्ड्रिंग जैसा क्यों हो रहा है, क्योंकि यहाँ पे इंटरनेशनल अलग अलग स्कैमिंग की कंपनीज है, इंडिया में बिजनेस करने के लिए यहाँ पे क्रिप्टो का सहारा रहते हैं, क्रिप्टो करेंसी एक्सचेंज के अंदर यहाँ पे पैसे डिपॉजिट करते हैं, यहाँ यहाँ करके यहाँ के जो बिजनेस है वो हैंडल करते हैं, फिर से यहाँ पे इनकम गेन करते हैं स्कैमिंग के थ्रू, और फिर से क्रिप्टोज में वहाँ पे कॉइन्स खरीद के यूएसडीटी में तब्दील करके फॉरेन में सेंड करते हैं। सो ये हर बार होता है और ये इंडियन इंडिया का जो एक्ट है वो मनी लॉन्ड्रिंग के अंडर आने वाले एक्ट में वो माना जाता है। तो, तो इसकी वजह से इंडियन एक्सचेंज जो है वो ईडी की चपेट में हर बार आती है और ईडी की तरफ से इनको नोटिस भेजी जाती है। सो और ऑल ओवर बात करूँ जाए तो Coinswitch यूजर्स है और Wazirx यूजर्स है, उनको मेरी तरफ से मैं सजेशन देना चाहूँगा कि डरने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। मुसीबतें आएंगी, हमें उनका सामना करना है, क्योंकि हम भी एक प्रोफेशनल ट्रेडर है इन एक्सचेंज के ऊपर। इनके सारे के सारे यहाँ पे अपडेट्स आपको मिलते रहेंगे। सो यहाँ पे आपको एक ही ऑप्शन है, यहाँ पे अपडेटेड रहना बहुत ज़रूरी है। Coinswitch को लेके और ईडी को लेके कोई भी और यहाँ पे इन्फॉर्मेशन आती है तो डेफिनेटली आपके थ्रू मैं यहाँ पे मैं पहुँचाते रहूँगा। और यहाँ पे अपडेटेड रहने के लिए अगर आपको चैनल के ऊपर नए हो तो डेफिनेटली चैनल को एक बार सब्सक्राइब करो, बेल नोटिफिकेशन ऑन करो और वीडियो अगर पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक करो। सो गाइस फिर मिलेंगे किसी और भी ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, थैंक यू.